भैया ये चैप्टर कौन सा है?
तो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं जो द्रव्य अपन पढ़ रहे थे पदार्थ विज्ञान का, उसी में पंच महाभूत अपन ने पढ़ लिए थे। मतलब कि अपन ऐसे कहें कि कारण द्रव्य अपने चल रहे थे। कारण द्रव्य में क्या आता है कि एक तो पाँच महाभूत आते हैं, यानी कहते हैं ना ख आदिन्य आत्मा मन कालो दिशा द्रव्य संग्रह। ठीक है, चरक ने बोला है कि कितने नौ कारण द्रव्य होते हैं। <clears throat> सॉरी तो नौ कितने होते हैं? कारण द्रव्य, जिसमें अपन पंच महाभूत की बात कर चुके थे, वहाँ पर पॉइंट याद रखने थे बेसिकली अपन को, और इसके अलावा कुछ याद नहीं रखना था। क्यों? क्योंकि सेम चीजें हैं, कहीं ना कहीं जुड़ी हुई है हर चीजें एक दूसरे से। ठीक है, तो वो पॉइंट से अपने सारा थ्योरी कंप्लीट हो जा रही थी। आज अपन डिस्कस करेंगे उसी का कारण द्रव्य में पंच महाभूत के बाद कौन सा काल डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अपन जो भी पढ़ते हैं आयुर्वेदा में, सबसे पहले उसकी व्युत्पत्ति देखते हैं। अब काल में आप देख रहे हो कि क आ रहा है सबसे पहले, तो ककार है ना, काल में क्या आ रहा है? ककार, यानी क ककार आ रहा है। फिर बीच में अ की आ, आ रहा है ना, तो अकार है ना, ककार और आकार ये हो गया। फिर बाद में क्या ल आ रहा, तो ली धातु का लकार। ठीक है, तो ककार और आकार और ली धातु के लकार से क्या काल शब्द बना है। काल की व्युत्पत्ति इस टाइप से आपको याद रखनी। फिर यदि अपन बात करें कि और बात करें कि काल का मतलब क्या होता है या उसकी निरुक्ति अपन देखें, तो काल निरंतर गतिशील रहता है। अपन जानते हैं कि निरंतर जो चलता रहता है ना, काल कभी भी पीछे या घटता या बढ़ता नहीं है, सिर्फ डेली रूटीन उसकी जो चलती रहती है, है ना। काल क्या होता है? सर्वव्यापी होता है, सभी जगह काल अवेलेबल है। <coughs> सॉरी, ओके, तो काल की व्युत्पत्ति निरुक्ति देख ली। अब देखो इसके पर्याय भी होते हैं, भगवान भी बोलते हैं काल को, समय को भगवान बोला गया है, फिर स्वयंभू भी बोला गया है। ठीक है, तो ये पर्याय हो गए। सेम वही जो पंचमहाभूत में देखे थे वैसे ही अपन पॉइंट बना बना के याद रखेंगे। पर्याय देख लिया, उसके बाद लक्षण। लक्षण क्या है? तो लक्षण में आप हिंदी में याद रख सकते हो भूत भविष्य वर्तमान, है ना, यानी अतीत आदि। अतीत बोलते हैं किसको? भूत भविष्य वर्तमान काल। ठीक है, उस अतीत आदि व्यवहार के असाधारण कारण को क्या कहते हैं? काल कहते हैं। और काल क्या है? एक होता है। ठीक है, एक है, काल के टाइप नहीं होते हैं, काल का सिर्फ एक ही होता है। काल विभु है, सब जगह अवेलेबल है, इसलिए उसको विभु बोला है, है ना। और काल क्या होता है? नित्य होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। क्या बोला? अतीत आदि का व्यवहार, है ना। देखो अतीत आदि व्यवहार हेतु काल, ये डेफिनेशन आप याद रख लेना, एक छोटा सा कोटेशन है। अतीत आदि का व्यवहार क्या कहलाता है? काल कहलाता है। ठीक है, ये यहाँ पर लक्षण बता दिया काल का। अब अपन क्या करेंगे, इसका नेक्स्ट यदि पॉइंट बनाएँगे तो सबसे पहले अपन ने क्या बनाया, व्युत्पत्ति देख ली, उसके बाद निरुक्ति देख ली, उसके बाद पर्याय, उसके बाद लक्षण देखा। ठीक है, इसी टाइप से अपन ने पंचमहाभूत में भी टॉपिक बना बना कर याद रखे थे। ठीक है, अब अपन देखो नेक्स्ट टॉपिक क्या बनाते हैं। यदि नेक्स्ट की यदि थोड़ी बात करें तो आकाश भी एक है, आकाश भी एक होता है, इसीलिए उसको विभू बोला है। जो एक है, यूनिक है ना, उसको विभू बोलते हैं। और जो सर्वव्यापी होता है, सभी जगह अवेलेबल होता है, उसको भी विभू कह सकते हैं। तो ध्यान रखना, आकाश भी एक है, विभू है, है ना, और नित्य है, परंतु अतीत आदि व्यवहार का हेतु नहीं है। ठीक है, आकाश अतीत आदि व्यवहार का हेतु थोड़ी है, अतीत आदि का व्यवहार का हेतु तो क्या है, काल है। तो ये याद रखना, अतीत आदि का व्यवहार का हेतु क्या है, काल है। अब देखो अपन आगे चलते हैं, यदि नेक्स्ट टॉपिक क्या बनाएँगे अपन, तो काल के गुण। अपन ने सभी ने सभी जितने भी पंचमहाभूत पढ़े उनमें प्रशस्त भाष है ना, जो प्रशस्त भाष है उसके अनुसार क्या देखे थे अपन हर एक में गुण देखे थे। क्या देखे थे? गुण देखे थे। सब में सबसे पहले अपन ने जो देखे थे उसमें छह देखे थे, यानी कि आकाश की बात की थी, है ना, उसमें छह देखे थे। उसके बाद वायु आई थी तो उसमें नौ आ गए थे। उसके बाद अगले में देखे थे यानी कि अग्नि में देखा था तो कितने देखे थे अपन ने उसमें? ग्यारह देखे थे। उसके बाद जल, जल और पृथ्वी में कितने? चौदह चौदह देखे थे। उनके नाम भी कैसे याद रखने सारा कुछ मैंने बताया था आपको अच्छी तरीके से, है ना, कुछ रटने का था ही नहीं उसमें, बस एक बार समझ लिया उसके बाद आप एक बार कॉपी में बना लेते तो अच्छे से याद हो जाएगा वो टॉपिक, ठीक है। फिर किस टाइप से आपको सत्व स्तंभ को याद रखवाया था वो भी मैंने ट्रिक के माध्यम से याद रखवाया था, तो वो भी जाके आप देख सकते हो, वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल है। फिर बात करते हैं काल के गुण, यानी काल में क्या बताया प्रशस्त भास ने, ठीक है, तो इसने पांच बताए, यानी कि पांच की जो शुरुआत की थी ना मैंने कि पांच तो सभी में कॉमन रहेंगे। फिर मैंने आपको इसको याद रख पाने के लिए क्या बोला था, संख्या है उसका संयोग और विभाग करते हैं। क्या करते हैं? संख्या है उसका संयोग और विभाग करते हैं, तो क्या मिलता है अपने को? पृथक परिमाण मिलता है। क्या मिलता है? पृथक परिमाण, है ना। जो भी संख्या है तो उसका अपन संयोग विभाग करते हैं, यानी कि घटाव, यानी कि नेगेटिव करते हैं या उसमें प्लस करते हैं, तो क्या पृथक परिमाण मिलता है। परिमाण या रिजल्ट नहीं लेना, वहाँ परिमाण है, मैग्नीट्यूड है, ये ध्यान रखना। ये तो सिर्फ आपको याद रखने के हिसाब से बता रहा हूँ। संख्या का संयोग विभाग किया तो क्या मिला? पृथक परिमाण मिला, ठीक है। तो ये पांच क्या बताए यहाँ पर, काल के पांच गुण बताए। किसने बताए? प्रशस्त भास ने। तो डायरेक्ट दो नंबर में वो क्वेश्चन बना के पूछता है, प्रशस्त भास के अनुसार काल के गुण बताओ, तो कितने? ये पांच लिखने आपको, ठीक है। ये नाम भी याद होने चाहिए, जिस प्रकार से मैंने इससे पहले वाले महाभूत में भी आपको याद कैसे रखना वो भी समझाया। फिर काल के भेद देखते हैं, तो चरक ने कितने? दो भेद बताए। कितने बताए? काल के भेद दो बता रखे हैं। देखो एक तो अपन ने अष्टांग हृदय का सूत्र स्थान का जो फर्स्ट चैप्टर पढ़ा था वहां पर भी पढ़े थे काल के टाइप, है ना। तो एक पढ़ा था वहां क्षण वाला, क्षण से और कुछ रोग के अनुसार पढ़ा था अपन। तो उसी प्रकार चरक ने भी दो काल बता रखे, काल के भेद करें तो नित्यं काल, यानी कि जो डेली रूटीन है अपनी दिनचर्या जो चल रही है ना, वो नित्य नित्य जो चल रहा है वो नित्यं काल हो गया, ठीक है। जैसे कि ऋतुचर्या में जो अपन डेली रूटीन जो फॉलो कर रहे हैं, हर एक महीने की एक ऋतु, मतलब दो महीने की एक ऋतु होती है, तो जो दो महीने तक अपन रेगुलर फॉलो कर रहे हैं वो भी किस में आ जाएगा? नित्यं काल। या कह सकते हैं दिनचर्या जो अपन ने पढ़ी डेली फॉलो कर रहे हैं वो भी किस में आ गया? नित्यं काल में आ गया। तो यही चीज यहाँ पर बता रहा है, जो क्षीण दिन और रात है ना, अपन जो ये देखते हैं व्यतीत करते हैं, तो वो चीज किस में आती है? इसी में आती थी, ये चीज ध्यान रखना। फिर यदि अपन बात करें आवस्थिक काल क्या होता है, तो आवस्थिक काल क्या है? एक अवस्था का काल है। क्या है? अवस्था का काल है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखनी है आपको। हाँ, तो अपन पढ़ रहे थे यहाँ पर क्या, आवस्थिक काल के बारे में बता रहा था मैं आपको। तो आवस्थिक काल क्या होता है यहाँ पर कि अवस्था के अनुसार जो काल होता है। जैसे नित्यं काल तो डेली जो फॉलो कर रहे हैं, लेकिन अवस्था कब आती है? जब अपन बीमार हो गए, है ना, या कुछ ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर डेली रूटीन थी वो नहीं फॉलो कर रहे, या ऋतुचर्या जो थी वो फॉलो नहीं कर पा रहे, तो वहाँ एक अवस्था क्रिएट हो गई, तो वो क्या होता है? आवस्थिक काल कहलाता है। वो समय कौन सा समय कहलाता है? अवस्थिक काल। जैसे आप डेली रूटीन फॉलो कर रहे हैं, सुबह उठना, जो भी डेली रूटीन कर रहे हो, जल्दी उठना है ना, वॉकिंग करना, ब्रश करना, जितनी भी आपकी क्रिया है वो कर रहे हैं। लेकिन जब आपको फीवर हो जाता है या कोई भी डिजीज हो जाती है तो आप सुबह जल्दी उठ पाते हो नहीं उठ पाते हो, तो वो जो टाइम पीरियड चलता है वो कौन सा अवस्थिक काल कहलाता है। इसीलिए चरक ने दो काल के कितने भेद किए, दो किए हैं, नित्यंग काल और अवस्थिक काल, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, यहाँ पर नित्यंग काल और अवस्थिक काल का मतलब क्या होता है, है ना। बाकी थोड़ी तो आप पढ़ ही लोगे, इसमें इतना ज्यादा कुछ है नहीं, बस जो समझने की चीजें थी वो। फिर यहाँ पर काल के दो ही भेद बता रखे, वो नित्यंग काल अवस्थिक काल, है ना। और संवत्सर किसे कहते हैं, संवत्सर किसे कहते हैं, पूरा जो साल होता है जिसमें बारह ऋतु, बारह महीने होते हैं, उसको क्या बोलते हैं, संवत्सर, है ना, ये ध्यान रखना। तो इस टाइप से भी आप याद रख सकते हो। अब बात करते हैं अपन जो अ, काल की बात की, तो काल में अपन जानते हैं संवत्सर में कितनी ऋतुएं आती है, छह ऋतुएं आती है, शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। इसमें कितने बारह महीने आते हैं, माघ, फाल्गुन, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, श्रावण, भाद्रपद, आश्विनी, कार्तिक, मार्च, पौष, ये बारह महीने याद आते हैं, ठीक है। इसी इन्हीं ऋतु में, हर एक ऋतु में दो दो महीने हैं, तो उस अनुसार इसके, तो इस टाइप से भी आप संवत्सर को कितनी छह ऋतु में बांटकर उनका ये कर सकते हो। तो काल का डिवाइड एक तो चरक अनुसार कर लिया और एक अनुसार संवत्सर के अनुसार कर लिया, तो ये चीज भी आप लिख सकते हो। लेकिन जो सुश्रुत का है वो आपको मेनली याद रखना, क्या याद रखना, जो सुश्रुत ने बताया ना तो वो याद रखना। अब देखो यहाँ पर कैसे याद रखोगे, इसको याद रखना ही पड़ेगा, कुछ नहीं है यहाँ पर पूछता है डायरेक्ट ये, और पीजी का तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपको याद रखनी है। देखो अब इसको याद कैसे रखेंगे अब वो मैं बताता हूँ। तो देखो सबसे पहले तो क्या है कि यहाँ पर रुकना है ना, यहाँ पर कैसे याद रखोगे, सबसे पहले मात्रा होती है, यहाँ पर क्या होती है, मात्रा। अब मात्रा को कैसे याद करोगे, आप जानते हो कि आपकी जो पलक झपकाते हो ना आप, जो पलक झपकाते हो उसको क्या जितना टाइम लगता है, पलक झपकाने में जितना टाइम लगता है वो क्या कहलाती है, मात्रा कहलाती है। क्या कहलाती है, मात्रा कहलाती है। समझ में आया? यानी जितना आप एक पलक झपका रहे हो, आपकी जो आईलिड है वो बंद करके जितने खोल रहे हो उसको मात्रा बोलते हैं। तो ध्यान रखना। देखो यहाँ पर कुछ ट्रिक है वो याद रखेंगे, पहले अपन इनके नाम याद करने की कोशिश करते हैं। तो देखो एक अक्षी निमेष, यानी कि एक मात्रा किसे बोलते हैं, आंख झपकाने को बोलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर क्या लिख रखा, एक अक्षी निमेष, यानी एक मात्रा हो गई। अब ऐसी ही पंद्रह मात्रा कर दूं मैं, पंद्रह मात्रा जितनी पंद्रह बार आप आंख झपका रहे हो तो पंद्रह मात्रा बराबर क्या होता है, एक काष्ठा। क्या होता है, एक काष्ठा होता है, ये याद रखना पड़ेगा, एक काष्ठा। अब इतनी ही मैं पंद्रह मात्रा मिलाई, इसका ही डबल कर दूं मैं, काष्ठा को डबल कर दिया तो तीस काष्ठा कर दिया मैंने, तो तीस काष्ठा बराबर क्या होता है, एक कला। आपने सुने होंगे ऐसे नाम के, कला हो गई, तो कला क्या है, जो समय का संकेत है। एक कला कितनी होती है, तीस काष्ठा बराबर एक कला होती है, ठीक है। अब ऐसे ही मैं बीस, बीस कर दूं, है ना, बीस सही एक बटा दस, ठीक है। तो कितनी कला कर दी मैंने, बीस सही एक बटा दस कर दी, तो कितना इसका बराबर कितना होता है, एक नाड़ी का। ये भी क्या है, टाइम पीरियड है। तो ध्यान रखना यहाँ पर बीस का, बीस सही एक बटा दस कितना होता है, एक नाड़ी का होता है। और इसी तरह दो नाड़ी का कर दूं मैं, नाड़ी का समझ रहे हो ना आप, साठ मिनट आ गए यहाँ पर, तो दो नाड़ी का बराबर एक मुहूर्त होता है। कितना होता है, एक मुहूर्त कितने का बराबर होता है, दो नाड़ी का, मतलब अड़तालीस मिनट का एक मुहूर्त बता रखा है यहाँ पर, ठीक है? फिर यदि मुहूर्त की भी बात करूँ तो यहाँ पर साढ़े तीन यानी तीन सही तीन तीन सही तीन बटा चार मुहूर्त कर दूँ मैं तो कितना होता है एक याम। अब मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, देखो मैं यहाँ पर ये बना रखा इधर मैंने गोला बनाया है, ठीक है, इसमें बता रहा हूँ। अब ये क्या है अपनी घड़ी है है ना, जो वॉच है वो है। अब इसमें कितनी, ये चार पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं अपन तीन तीन आवर के, है ना, तीन आवर इस फ़र्स्ट में आ गए, तीन में इसमें आ जाएँगे, तो ये कितने बारह आवर हो जाएँगे पूरा। तो इसी टाइप से मैंने कैसे याद रखा कि जैसे कि ये एक पहर दे रखा है, एक याम सेम ही है ना, ये पर्याय है इसके सिनोनेम है कि एक याम को ही क्या बोलते हैं, एक प्रहर बोलते हैं। तो देखो जो एक प्रहर है ना, तो ये जो एक पीस है इसमें से मतलब निकाल लो, जैसे ये पूरा पिज्जा पड़ा है और पिज्जा में से ये क्या एक मैंने पीस निकाल लिया, जैसे ही पीस निकालते हैं ना, पूरा पिज्जा तो एक साथ नहीं खवाता है, ठीक है। तो उसी तरह जो एक पार्ट बोलता हूँ मैं, जैसे कि ये वाला, तो ये क्या कहलाएगा, एक प्रहर कहलाएगा। ये अपनी घड़ी है और उसमें से ये वाला पार्ट है वो क्या कहला गया, एक प्रहर। तो इसी तरह अपने दिन भर यानी बारह घंटे में कितने प्रहर हो गए, एक प्रहर ये तो चार प्रहर हो गए। समझ में आ रहा ना, चार प्रहर हुए ना, जैसे पूरी घड़ी है एक मान लो बारह घंटे हैं तो एक प्रहर इसको कह रहे हैं पूरा एक प्रहर, यानी तीन घंटे का एक प्रहर हो गया। तो इसी तरह कितने बारह घंटे हैं तो चार प्रहर हो जाएँगे उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर कितना यहाँ से याद रह जाएगा, एक याम यानी एक प्रहर हुआ, तो इसी तरह अपने दिन में कितने होंगे, चार याम यानी कि चार प्रहर बराबर एक दिन हो गया। इसी तरह यदि आठ याम कर दूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, या रात में भी सेम होगा, उसमें भी बारह बारह घंटे होते हैं तो चार याम, लेकिन मैंने यहाँ पर आठ याम कर दिए या आठ प्रहर कर दिए तो क्या हो जाएगा, एक दिन रात हो जाएगा। एक दिन रात होगा कि नहीं होगा, यानी आठ बराबर आठ याम बराबर एक दिन रात हो गए, दिन रात या अहोरात्र कह सकते हैं उसको। अहोरात्र मतलब दिन रात दोनों प्लस, यानी चौबीस आवर की बोल रहा हूं मैं, ठीक है। तो चौबीस आवर बराबर कितना, आठ याम होता है, तो आठ याम बराबर एक, आठ याम बराबर ए, एक अहोरात्र हो गई। इसी तरह मैं पंद्रह अहोरात्र कर दूं, यानी दिन रात, पंद्रह दिन और रात करते हैं तो क्या होता है, एक पक्ष होता है, ठीक है, एक पक्ष हो गया। फिर यदि ये दो पक्ष कर दूं मैं तो एक मास होता है, यानी एक मंथ। एक मंथ किसके बराबर, एक मंथ कहते हैं ना अपन, एक पूर्णिमा आती बीच में, तो वो पूर्णिमा जो आ रही ना वो एक पक्ष ही कहलाएगी, तो इसीलिए एक मास में दो बार तो दो पक्ष हो गए, ठीक है। तो इस तरह ध्यान रखना। फिर यदि मैं बात करूं दो पक्ष बराबर एक मास हो गया, तो आप जानते हो एक ऋतु में कितनी महीने आते हैं, दो मास पड़ते हैं। जैसे शिशिर पड़ा तो उसमें दो मास पड़ते हैं, माघ फाल्गुन, राइट। तो दो मास बराबर एक ऋतु हो गई। और आपको मैं आपको मैंने पढ़ाया था उत्तरायण और दक्षिणायन, है ना, तो एक अयन में कितनी ऋतुएं थी, चाहे मैं बात करूं उत्तरायण की तो उसमें तीन ऋतु बराबर एक अयन होता था। तो इसी तरह दो अयन है अपने, तो एक साल में छह ऋतुएं होती है, तो दो अयन ही थे तो उत्तरायण और दक्षिणायन, तो दो अयन बराबर एक वर्ष हो गया था कि नहीं हो गया, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पर याद रखनी। अब आप कैसे याद रखोगे, देखो यहाँ से तो आपको याद रह जाएगा, यहाँ से तो मैंने अच्छे से बता दिया आपको कि यहाँ से क्या चार याम बराबर, फिर आपके समझ में आ जाएगा यहाँ पर दिन, तो दिन कितने में होता है, चार याम बराबर एक दिन होता है। फिर मैंने कहा था आठ याम कर दूंगा क्या हो जाएगा, अहोरात्र यानी दिन रात हो जाएगी, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था यदि पंद्रह दिन और रात हो गया तो एक पक्ष होगा और दो पक्ष बराबर एक महीना होगा, और दो ऋतु, एक ऋतु में कितनी दो महीने होते हैं, तो दो मास बराबर एक ऋतु हो गई, और यहाँ पर तीन ऋतु बराबर एक अयन होता है। मैंने कहा था उत्तरायण दक्षिणायन, तो एक अयन में कितनी तीन ऋतुएं होती है, तो आपको समझ आ जाएगा तीन ऋतु बराबर एक अयन होता है और दो अयन होते हैं छह ऋतुओं में, तो इसीलिए दो अयन बराबर एक साल हो गया, ठीक है, इस तरह। लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशन आती है आती है अपना भूल जाते हैं, तो इसीलिए आपको एक ट्रिक के माध्यम से याद रखना है। नंबर तो याद रह जाएगा, हाँ भाई एक अक्षी निमेक्स तो याद रह जाएगा बराबर एक मात्रा, ठीक है। लेकिन ऐसे ही में पंद्रह मात्रा से याद रखना है आपको, ये तो छोटी यूनिट है, तो पंद्रह मात्रा बराबर एक काष्ठा होता है। क्या होता है? काष्ठा। तो देखो मैंने इधर साइड में लिख रखी है ट्रिक, तो ये ध्यान रखना कि माँ का कला, माँ की क्या है? कला है, तो माँ का कला नामू, क्या याद रखना, माँ का कला नामू। तो इससे क्या हो जाएगा, माँ से क्या हो जाएगा, मात्रा होता है, तो फर्स्ट में आप मात्रा लिख लोगे, का यानी का, काष्ठा आ रहा, तो काष्ठा इधर भी सेम आएगा, जो यहाँ आ रहा वही क्या जाएगा, इधर जाएगा। तो याद रख लेना यहाँ पर काष्ठा आ रहा, पहले तो ये बना लेना, तो माँ माँ लिख दिया यानी मात्रा हो गई, फिर काष्ठा लिख दिया, तो मात्रा कितनी, पंद्रह है, सबसे छोटी मात्रा पंद्रह है, तो पंद्रह का डबल करना है अपने को, ध्यान रखना, समझ में आ रहा। फिर कला, ये आप ये याद नहीं रखो, डायरेक्ट याद रख लेना, बीस याद रख लेना आप तो, ठीक है। बीस कला बराबर एक नाड़िका होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिख दिया मैंने, माँ का कला, माँ की कला, तो माँ की की हो गया, उसके बाद कला, तो कला से याद रख लेना, कला कितनी, बीस होगी, ठीक है। तो माँ की कला बीस हो गई। फिर देखो मैंने क्या लिखा, नामू, नामू से क्या नाड़ी का हो गई ना से, और मुँह से मुहूर्त हो गया। तो ये चीज आपसे डायरेक्ट बहुत हेल्प करेगी, आपको रटना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट माँ का कला नामू याद रह जाएगा। तो माँ से मात्रा हो गई, कितनी होती है, पंद्रह, पंद्रह का यदि मैं करता हूँ तो एक काष्ठा होती है, और यही मात्रा डबल कर देता हूँ, यानी कि काष्ठा यहाँ पर तीस आ जाएगा, पंद्रह है तो तीस हो जाएगा, तो ये काष्ठा हो गई, ठीक है। यदि तीस काष्ठा है तो कितनी, माँ का क, क आ रहा तो उसमें कला, कला आ गई, है ना, कला हो गई। फिर यदि कला है तो कितनी, तीस काष्ठा बराबर एक कला होती है, तो इसी तरह बीस सही एक बटा दस कला करता हूँ तो एक नाड़ी का होती, ना आ रहा ना, इसलिए नाड़ी का हो गई। तो इसी तरह मैं दो नाड़ी का बराबर एक मुहूर्त होता है, तो इसी तरह मैं क्या करूंगा, तीन सही तीन बटा चार मुहूर्त कर देता हूं तो एक याम होता है। ध्यान रखना एक याम किसके बराबर होता है, तीन सही तीन बटा चार या तीन मुहूर्त के बराबर होता है। क्या होता है, एक याम होता है। फिर यहाँ से तो आपका ईजी है, ये तो कोई याद रखने की दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह आपको ये याद रखना है ताकि ज़्यादा याद रहेगा, नहीं तो फिर दिक्कत क्रिएट करेगा, एक चीज़ भूल जाओगे, तो ये ट्रिक के माध्यम से आप याद रखना, ठीक है। ये चीज़ बहुत इजी भी कह सकते हैं और इसको याद रखना मतलब आपके कई जगह काम आएगा, ये ऐसी बात नहीं है कि आपको सिर्फ इसी में काम आए, है ना, बहुत जगह हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए ये चीज़, तो इस हिसाब से याद रखना आप इसी चीज़ को। अब बात करते हैं अपन आगे की बात करें तो देखो यहाँ पर आगे आप देखना किस तरह इस काल में आगे बात करें अपन तो हाँ, तो देखो अपन ने ये वाली चीज वहां पर समझी थी कि किस तरह अपने को याद रखना, माँ का कला याद रखना, तो माँ होगी मात्रा, इसी तरह तीस, फिर बीस, एक बटा दस कला हो गई, फिर इसी तरह आपको याद रखना था। तो वो चीज में वहां पर कुछ नाड़िका भी थी, लेकिन यहाँ पर नाड़िका ये नहीं बता रखी, तो वो आप उससे याद रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर कुछ ही समय बता रखा। इसलिए अपन ने बात की थी सूर्य की गति के अनुसार से काल का विभाजन होता है। सूर्य जिस तरह से मूव करता है ना, उसी अनुसार अपने क्या है, काल बांट रखा है। तो अपने सेकंड नहीं है, सेकंड से भी छोटी यूनिट बता रखी, मतलब अपने जो साइंटिस्ट यानी कह सकते हैं आचार्य जो हुए ना उन्होंने, तो कितनी मात्रा बता रखी है, यानी एक आंख झपकाने में कितना टाइम लगता है, पंद्रह, है ना, एक आंख बहुत कम सेकंड से भी बहुत कम समय लगता है, तो उस चीज को मात्रा बोलती है। और यहाँ से क्या हो जाता है, समय शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये वो वैसे याद रखना जैसा मैंने आपको बताया, इस तरह आपको ये सारे याद हो जाएंगे। और पांच आपको याद है कि एक वर्ष तक, एक वर्ष को क्या बोला था मैंने पहले ही बता दिया था, संवत्सर भी बोलते हैं, है ना। और पांच वर्ष मिला दूं तो एक युग बनता है, एक युग होता है ना, वो पांच वर्ष बराबर एक युग होता है। ध्यान रखना युग कितने सालों का होता है, पांच सालों का एक युग होता है, ये भी याद रखना। तो पूरी सारणी आप आराम से बना सकते हो, वैसे ट्रिक के से तीन चार चीजें याद हो जाएगी, उसके बाद डायरेक्ट आपको याद रखने की जरूरत भी नहीं है। उसके बाद घड़ी बनाई, आपको पता है कि चार प्रहर, उसके बाद अहोरात्र, फिर उसके बाद अहोरात्र से पक्ष बन जाएगा, पक्ष से क्या बन जाएगा, मास बन जाएगा, है ना। इस तरह आप आगे बना सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। फिर बात करते हैं काल का आयुर्वेद में चिकित्सक महत्व। भैया काल का तो बहुत ज्यादा समय अपनी चिकित्सा में तो बहुत बड़ा योगदान है ना। जैसे अपने स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षण की बात की थी तो वहां पर आपको मैंने दो चैप्टर पढ़ाए थे, कौन से, एक तो दिनचर्या और ऋतुचर्या। तो ये तो डिपेंड ऑन the काल है ना, इनका तो डिपेंड ही किस पे है, काल पर ही तो डिपेंड है। तो ये चीज ध्यान रखना है यहाँ पर। तो इसीलिए यहाँ पर ये इसी यही बता रहा है, ऐसे करके आप पॉइंट बना सकते हो कि आयुर्वेदा में चिकित्सा में काल का अधिक महत्व है। जैसे एक बात करें दिनचर्या, ऋतुचर्या, आहार, आहार किस टाइम पे खाना चाहिए, मॉर्निंग में खाओगे ज्यादा ज्यादा जितना भी खाना है मॉर्निंग में खाओ, फिर आफ्टरनून हो जाता है थोड़ा कम खाओ, फिर इवनिंग में थोड़ा बहुत हल्का भोजन ले लिया, ठीक है, इस तरह। तो काल पर ही तो डिपेंड है अपना। और जो वात पित्त कब बढ़ते हैं वो भी काल के अनुसार बढ़ते हैं, ठीक है। पंचकर्म किया जाता है वो भी काल के अनुसार किया जाता है। ये सारी चीजें आपको आयुर्वेदा की चिकित्सक महत्व में लिख सकते हो, किसका, काल का। फिर बात बता रहा है यहाँ पर जो दोष पड़े थे अपन ने, तो वो भी तो काल ही तो है, जो ऋतुएं हैं वो भी तो काल में ही आ रही है, ठीक है। कौन से, जैसे मैंने पढ़ाया था व फॉर वर्षा और व फॉर वात, उस ऋतु में क्या बढ़ता है, वात कौन सी, वर्षा ऋतु में। उसी तरह आपको याद रखना है, उसके आगे पीछे उसका आ, आगे की ऋतु की बात करेंगे तो उसमें उसका संचय हो रखा था, और उससे जस्ट बाद वाली ऋतु की बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, वो प्रसर हो रहा था। तो ये चीज़ ध्यान रखना है, प्रसर क्या प्रशमन हो रहा है ना। तो ये आगे पीछे का तो आपको याद रह जाएगा, और ये सारी चीजें मैं बता चुका हूँ आपको अष्टांग हृदय में अच्छे से, तो वहाँ ध्यान रखना। फिर अपन ने बात की थी वह वहां पर बात की थी ना वयोरात्रि भुक्ता नाम ते अंत मध्य दिगा क्रमा, तो वो वाला कोटेशन यहाँ बता दिया किस टाइप से वात पित्त कब बढ़ते हैं, तो ये चीज ध्यान रखना। औषध सेवन काल के अष्टांग हृदय में अपन पढ़ेंगे इसे किस टाइप से खाना चाहिए, अभक्त, अभक्त मतलब खाली पेट खाना चाहिए। तो इसी तरह अपन एलोपैथी में भी जो डॉक्टर दवाई लिखता है उससे पहले वो लिखता है ना B C A B T D S Q D S, है ना, कि चार टाइम लेनी है, है ना, नाइट के टाइम लेनी है, तो इस तरह वो लिखता है, तो वो भी काल में लिख सकते हैं ना, काल के महत्व में। तो इस तरह अपन खुद की युक्ति बनाकर भी अपन बहुत सारे महत्व लिख सकते हैं। जैसे यहाँ बता रखा दस बता रखे इसने, ये किसका, अष्टांग हृदय का। तो अभक्त मतलब भक्त यानी खाना खाने से, यानी खाली पेट कह सकते हैं भक्त, यानी अ, अ यानी खाना नहीं खाया है, अब्सेंट है खाने का, है ना, तो खाली पेट ले लिया। भक्त प्राभक्त, प्रा यानी पहले खाना खाया खा रहे हैं उससे पहले प्राभक्त ले लिया। फिर प्रा, प्रातः पश्चात भक्त यानी खाना खाने के पश्चात फिर बात कर रहे हैं साय पश्चात, यानी साय का भोजन कर लिया उसके पश्चात शाम के मध्य भक्त यानी भोजन के बीच में लेना। मोर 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 यानी बार बार दवाई लेनी, जैसे अपने खांसी चलती है तो खांसी चलती है तो अपन क्या लेते हैं उसमें मुलेठी, मुलेठी को बार बार खाना पड़ता है, है ना, तो मोर मोर हो गई। लेकिन अपन बात करें भोजन से पूर्व और पश्चात दोनों लेनी तो सामुद बोलते हैं उसको। और सब वक्त यानी भोजन के साथ, सग्रास यानी जैसे अपन निवाला लेते हैं उसके साथ लेना, है ना। और घासांतर यानी कि दो घास के बीच के अंतर, यानी एक निवाले के ले लिया उसके बाद वापस ड्रग्स ली, वापस निवाला ले लिया, वापस आपने दवाई ली। तो इस टाइप से दस काल बता रखे वो सेवन के काल अलग अलग आचार्यों ने अलग अलग बता रखे। ये आपको किसका अष्टांग हृदय का बताया, तो इसमें भी काल का महत्व है, ठीक है। लेकिन आपको सारे रटने नहीं, आपको सिर्फ सेंस समझना एक चीज क्या लिखनी है अपने को, इतना याद नहीं रहेगा आपको, तो इसलिए क्या सिर्फ सेंस समझना। और ये टॉपिक तो याद होना ही चाहिए, ये तो अष्टांग हृदय का ही है पूरा टॉपिक, आपको मैं अगले आने वाली क्लासों में मैं वहाँ भी बताऊंगा ये चीज़, तो ये याद रखनी है आपको, ठीक है। लेकिन इस सेंस समझ में आ गया हाँ भाई किस टाइप से आपको, तो उसका आंसर आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। जैसे तीन वर्ष अपन कहते हैं कि अब रोग में देखते हैं अपन, डिजीज देखते हैं, तो आपको पता है कि डिजीज क्या होती जाती है धीरे धीरे, यदि उसको सही नहीं कराया या अपन डॉक्टर को नहीं बताते हैं तो फिर क्या होती है, असाध्य की ओर जाती जाती है, या साध्य रोग होते हुए भी क्या धीरे धीरे समय के साथ क्या होती जाती है, वो असाध्य होती जाती है। तो इसलिए रोग का ज्ञान करने में भी हो गया, निदान में हो गया, ठीक है। जिस तरह अपन औषधि की बात करें तो औषधि में भी पुराना घी क्या होता है, सर्वश्रेष्ठ माना गया है, ठीक है। तो ये चीज भी आप लिख सकते हो। तो इस तरह भी अपन काल का महत्व लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ऑल अबाउट it is काल का सारी थ्योरी हो चुकी है यहाँ पर, तो ये चीज़ ध्यान रखनी। उसके बाद अपन नेक्स्ट टॉपिक भी आज देख लेते हैं, दिशा। ये दो ही टॉपिक आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं अपन, दिशा। फिर अगले वाली क्लास में मन और आत्मा को डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस तरह अपने कारण द्रव्य पूरे हो जाएंगे। तो आप आज अपन इस क्लास में और देखते हैं दिशा। दिशा क्या होती है, इसका पर्याय दिक होता है। दिक मतलब दिशा, डायरेक्शन, ठीक है। तो डायरेक्शन भी अपने आयुर्वेदिक में कारण द्रव्य में बता रखी है, इसलिए व्युत्पत्ति में क्या लिख रखा है यहाँ पर कि दिशा, दिश अधिसंचने धातु से दिक शब्द बनता है। दिक, दिक अपने संस्कृत का जो शब्द है, टर्मिनोलॉजी है, वो तो क्या होती है, दिशा नहीं बोलते इसको, संस्कृत में क्या बोलेंगे, दिक बोलते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना दिशा क्या है कि दिश अतिसर्जने धातु से दिक शब्द बनता है, ठीक है, ये याद रख लेना। फिर अपन को मैंने हर दम में आपको याद रख रहा हूँ पर्याय। पर्याय में क्या होता है, दिक होता है, ककुम होता है, काष्ठा होता है, आशा है, हरित दिशा के पर्याय होगा, ये चीज आपको पता है। फिर बात करते हैं अपन इसके लक्षण की दिशा क्या होती है, है ना। जिससे अतीत आदि का व्यवहार क्या था, काल था। तो इसी तरह आपको मैं बताता हूँ इसकी डेफिनेशन में आप क्या लिखोगे, प्राची, प्राच्य आदि, प्राच्य आदि व्यवहार हेतु दिक। यहाँ क्या बोल रहा है, प्राच्य, प्राच्य मतलब क्या होता है, जो बो, बोलते हो ना north south east west, so that is प्राच्य, मतलब प्राची। इनको अपने जो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बोलते हो ना आप, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण, तो ये चीजें का अलग नोमेनक्लेचर यानी इनके सिनोनेम्स है, यानी कि कह सकते हैं अपने संस्कृत में क्या बोलते हैं, तो प्राच्य मतलब कि पूर्व दिशा होती है। तो प्राच्य आदि यानी पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये जो दिशा है, है ना, उनके व्यवहार का हेतु होता है, वो क्या कहलाता है, दिक यानी दिशा कहलाता है। तो ये कोटेशन आपको याद होना चाहिए, छोटा सा कोटेशन है इसलिए याद रखना, प्राच्य आदि व्यवहार हेतु हेतुर दिक।
ठीक है, तो ये चीजें। फिर यहाँ हिंदी में क्या लिख रखा, प्राची आदि व्यवहार का जो द्रव्य हेतु होता है उसे दिशा कहते हैं, ये चीज ध्यान रखना। फिर ये भी क्या होती है, नित्य होती है और एक होती है, दिशा बहुत सारी थोड़ी होती है, एक होती है, उसके वो अलग है, डायरेक्शन बताने का तरीका वो अलग है, दिशा एक ही है, ठीक है। और विभु है यानी कि सर्वव्यापक है, सभी जगह दिशा अवेलेबल है, इसलिए ये दोनों काल और दोनों में सेम पॉइंट आ गए। फिर यदि अपन बात करें कि दिशा के बारे में, यदि अपन बात कर रहे हैं तो दिशा के गुणों के बारे में बात करें तो मैंने जो वहां पर बताए थे, कहां पर बताए थे, वहां पर यानी कि काल में बताए थे, वो के वही पांच दिशा में भी होते हैं, क्योंकि सेम चीज है ना, दिशा भी एक है, नित्य है, विभु है, तो ये भी तो दिशा, दिशा भी सेम है और काल भी सेम है, तो यहाँ पर प्रसिद्ध भास ने दोनों में सेम बताए, वहां पर भी पांच बताए थे, यहाँ पर भी पांच, इसलिए ज्यादा याद रखने की कोशिश भी अपने को यही ज्यादा कठिनाई नहीं होगी, क्योंकि दोनों में काल और दिशा में प्रशस्त भास ने कितने पांच गुण बताए, कौन से, वही संख्या का संयोग विभाग करते हैं तो क्या मिलता है, पृथक परिमाण मिलता है, तो ये पांच हो गए अपने, ठीक है। इस तरह आपको याद रखना है। फिर यदि अपन बात करें दिशा के भेद के बारे में, जिस तरह अपन ने काल के भेद अलग अलग आचार्यों के अनुसार देखे थे, लेकिन यहाँ पर अपने को सिर्फ अमरकोश ने कितनी दिशाएं बता दी, वो सब फिक्स हो गई कि अमरकोश ने चार बताई और वो अभी तक चल रही है। जिस प्रकार से उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम पड़ा, उसके बाद अपन अंग्रेजों ने बना दिया नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, उसी प्रकार अपने आचार्यों ने क्या बनाया था ये अपन जानने की कोशिश करते हैं, उन्होंने क्या बताया था उनका नोमेनक्लेचर। तो देखो पहले तो आपको मैं बता देता हूँ, जब मैं पूर्व बोलूँ, पूर्व दिशा बताता हूँ, जिस डायरेक्शन से सन उदय होता है ना, सूर्य उदय होता है, उस दिशा को पूर्व दिशा में होता है। तो पूर्व दिशा को अपने आचार्यों ने क्या बोला था, प्राची बोला था। क्या बोला था, प्राची बोला था, ध्यान रखना, है ना। तो इसी तरह प्राची पूर्व पश्चिम, तो पश्चिम इसकी अपोजिट साइड, तो प्रतीची, ध्यान रखना, ऐसे याद रखना, प्राची प्रतीची यानी पूर्व पश्चिम, ठीक है। पूर्व पश्चिम को क्या बोलेंगे, प्राची प्रतीची, ये चीज ध्यान रखना। फिर उत्तर दक्षिण, तो उत्तर देखो उत्तर का भी ऊ मिल रहा है और उदीची में भी ऊ मिल रहा है, तो इसलिए ध्यान रखना उत्तर दिशा ऊपर की ओर होती है तो उदीची बोल देंगे, ठीक है, ये चीज है। उदीची फिर अवाची, ध्यान रखना, उदीची अवाची प्राची प्रतीची, क्या बोलोगे, प्रा उदीची अवाची प्राची प्रतीची, ये ऐसे याद रखना फ्लो में। देखो फिर ये तो चार ही बताएं, लेकिन अपने आचार्यों ने कितनी बता दी, चार तो ये बता दी और चार इनके बीच के कोण बता दिए। जिस तरह मैं इसके आगे ही डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले आपको नाम तो पता होना चाहिए। फिर देखो यहाँ पर कोण बता दिए कि इन दोनों दो डायरेक्शन, जैसे कि ये दिशा है, ये दिशा है, इनके बीच एक कोण निकाल दिया। तो इसी तरह ईशान कोण होता है, इसी तरह वायव्य कोण होता है, नैऋत्य कोण होता है, आग्नेय, चार कोण बता दिए और चार दिशा, चार और चार आठ हो गई, और एक ऊपर और एक नीचे भी तो होती है, है ना, जैसे ऊर्ध्व दिशा भी बोलते हैं, तो ऊर्ध्व और अध हो गई, तो कितनी हो गई, चार चार आठ और दो दस हो गई, ठीक है। जिस तरह ऊपर आकाश होता है नीचे पाताल होता है, तो इसीलिए दो डायरेक्शन। तो अपने कह सकते हैं आयुर्वेद में चार दिशाएं नहीं होती, कितनी होती है, दस दिशाएं होती है। तो इसलिए ध्यान रखना, ये मत कर लेना उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम। आयुर्वेद में अमरकोश ने कितनी दस दिशाएं बताई हैं और यही अपने आयुर्वेद में चला आ रहा है, यही दस दिशाएं अपन हर जगह पढ़ते हैं, ठीक है, ये चीज ध्यान रखनी है आपको। तो देखो अब मैं आपको समझाता हूं कि किस तरह से आपको बताई गई है कि दस डायरेक्शन कैसे याद रखोगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहता हूँ, आप सभी जानते हो कि कोई भी चार लाइनें खींच देते हैं अपन इधर से इधर, ये कॉलम बना दिया। तो सबसे पहले उत्तर ऊपर की ओर होता है, तो मैंने कह दिया था ऊपर उत्तर ऊपर की ओर है, यानी कि अपन ये जैसे हॉरिजॉन्टल मानना है ना, ऐसे नहीं कि इसको वर्टिकल मत ले लेना, हॉरिजॉन्टल पड़ा हुआ है ये। तो इसी तरह आगे की तरफ़ उदीची यानी उत्तर के दिया, फिर नीचे की साइड चलेंगे तो उदीची का अपोजिट क्या पड़ा था, अवाची, उदीची अवाची, तो अवाची यानी दक्षिणी दिशा हो गई। फिर मैंने कहा था जिधर सन ये उगता है उसको क्या बोलते हैं, प्राची यानी पूर्व बोलते हैं, तो प्राची प्रतीची, उदीची अवाची प्राची प्रतीची हो चुके ये चार डायरेक्शन। अब मैंने कहा था इनके बीच में चलना, तो देखो मैं यहाँ पर कुछ ये लिख रहा हूँ, जैसे वी लिख दिया मैंने, है ना, ई लिख दिया, क्या लिख दिया, ईशान कोण का ई लिख दिया, फिर ए लिख दिया मैंने, क्या लिखा, ए। ये आपकी बुक में भी नोट कर लेना जो भी आपके पास बुक हो, तो इससे क्या ये बार बार भुलाएगा नहीं ताकि, है ना। और यहाँ पर लिख दिया एन, ठीक है, थोड़ा गलत दिख रहा है लेकिन आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ तो आपको याद हो जाएगा कि एन लिखा मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर ये यदि मैं पढ़ूँगा तो क्या बन जाएगा, वियान बन जाएगा ना। वियान किसी का नाम होता है कि नहीं होता है, आपके आपने सुना भी होगा वियान। तो देखो वी ई वी आ न, वियान, ठीक है। ऐसे थोड़ा बहुत पूरी परफेक्टली नहीं बैठ पा रहा नाम, लेकिन थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि वियान, वियान में क्या आ रहा है, वी ई ए एन। तो ये तो याद रह जाता है अपने को लॉन्ग टाइम तक कि वायु कौन होता है, ईशान कौन होता है, अग्नि कौन होता है, नैऋत्य कौन होता है। लेकिन ये भी याद रह जाता है उत्तर की साइड है तो उदीची, उदीची अवाची, प्राची प्रतीची, लेकिन अपने को ये भूल जाते हैं ये कोण कहाँ बनाने, तो इसलिए ध्यान रखना वियान ये कहाँ से बनाया अपनों ने, यहाँ से बनाया, ठीक है। तो यहाँ जो उत्तर दिशा और पश्चिम दिशा यानी उदीची और प्रतीची, इसके बीच में कौन सा कोण बनता है, वायव्य कोण बनता है। इसीलिए वायव्य कोण का जो वी है उससे अपन ने वी याद रख लिया, तो वायव्य कोण हो गया। फिर यदि इसी के अनुसार उत्तर और पूरब की बात करूं तो कौन सा कोण बनाऊंगा, ईशान कोण, तो वी ई यानी वी ई से क्या हो गया, ईशान कोण हो गया, तो याद रखना इस तरह से। फिर बाद फिर मैंने बोला था पूरब दिशा और दक्षिण दिशा है ना, पूरब दिशा और दक्षिण दिशा के बीच में एक कोण निकलता है, उसको क्या बोलते हैं, आग्नेय कोण बोलते हैं, इसीलिए ए हो गया यहाँ पर आग्नेय कोण। फिर इसी अनुसार आपको याद रखना था दक्षिण और पश्चिम दिशा के बीच में कौन सा नैऋत्य कोण बनता है, तो इसलिए एन से, तो ये ध्यान रखना वियान है ना, क्या याद रखो, ये वियान याद रखना, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। फिर यदि मैं बात करूं आपको दो डायरेक्शन तो आप सभी जानते हो, एक तो जैसे कि ऊपर की ओर होती है, है ना, ऊपर, यानी कि इससे डायरेक्ट मैं कहूँ ये कर्सर है, इसके डायरेक्ट बाहर की तरफ निकाल दूं और एक इसमें से अंदर की तरफ डाल दूं मेरे का, तो वो तो नीचे की तरफ चली गई तो अध्व हो गई दिशा, और एक ऊपर की चले चली गई तो ऊर्ध्व दिशा। तो कितनी दिशाएं हो गई है पूरी, टेन डायरेक्शन हो गई। तो इसलिए ध्यान रखना उदीची, अवाची, प्राची, प्रतीची और वियान याद रखना, तो वायव कोण, ईशान कोण, आग्नेय कोण, नैऋत्य कोण, और देखो फिर बता दिया ऊर्ध्व और अधो, ठीक है, ये चीज ध्यान। अब मैं आपको समझाता हूँ इन डायरेक्शनों की क्यों, जब आप सेकंड ईयर में रसशास्त्र सब्जेक्ट पढ़ोगे तो उसमें रसशाला पढ़ोगे, या कह सकते हैं अपने रसशाला नहीं या दवाई बना दवाई बनाने की जो फैक्ट्री होती है उसमें भी डायरेक्शन का बहुत ही यूजेबल है। इन डायरेक्शनों को ध्यान में रखते हुए अपन जो भी कर्म किए जाते हैं, जैसे कि आपको पूर्व कर्म, जैसे कह सकते हैं अपने को पंचकर्म करवाना है तो वो कौन सी डायरेक्शन में करवाना है, तो ये अपने आयुर्वेदा में बता रखा है। और इन डायरेक्शनों का कहीं ना कहीं यूज है, ऐसे नहीं कि हवा में बात की गई है, कि पंचकर्म तो अपन कैसे भी बिठा के करा सकते हैं ना? किस तरफ़ सोना चाहिए मुँह करके और किस तरफ़ मुँह करके पढ़ना चाहिए। आपने सुना होगा कहीं कहीं लोग बताते हैं इधर मुँह करके पढ़ना चाहिए, इधर मुँह करके सोना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें अपने कहीं ना कहीं डायरेक्शन में बता रखी, इस ईशान कोण में उत्तर है ना, इस तरह बता रखी। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि कितनी डायरेक्शन दस बताइए, आपको अच्छे से याद हो गई होगी। और यदि इनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, आपके इतना नहीं है, आपको मैंने समझा दी, बस डायरेक्ट वो क्या पूछता है, नाम पूछता है। और पाँच नंबर में क्वेश्चन पूरा पूछ लेता है, दिशा के गुण और सारे पूछ लेगा तो आपको पूरा दिशा का डिस्क्रिप्शन करना पड़ेगा। अब इसका आयुर्वेदा में क्या यूज़ है, तो आप सभी जानते हो आयुर्वेदा में तो बहुत बड़ा यूज़ है, है ना। दिशा के बिना तो कुछ काम ही, पंचकर्म करवाना है तो आ, ये देखना पड़ेगा कौन सी डायरेक्शन में बिठा के इसका वमन करवाना है, कौन सी डायरेक्शन में बैठ के विरेचन करवाना है, ये सभी चीज़ें अपन जानते हैं। फिर दिशाओं के आधार पर शरीर अंगों के स्थान पर निर्धारण करना, जैसे हृदय के नीचे दक्षिण की ओर यकृत, क्लोम, है ना, अपन ये डायरेक्शन के अनुसार ही तो करते हैं कि लीवर किस साइड है। जैसे कि अपन नाइन रीजन ऑफ़ एब्डोमेन पढ़ते हैं, है ना, अम्बिलिकल रीजन उसमें पढ़ते हैं, है ना, हाइपोगैस्ट्रिक रीजन, और ये सारे नाइन रीजन बना के अपन पढ़ते हैं, left iliac region, right iliac region, उस टाइप से अपने भी डायरेक्शन जो आचार्य थे सुश्रुत, उन्होंने जो अपने एब्डोमेन बना, एब्डोमेन की ये की होगी तो उसमें डायरेक्शन तो यही दी होगी ना, तो उस अनुसार देखते हैं, हाँ भाई इस डायरेक्शन में पड़ा हुआ है लीवर, इस डायरेक्शन में किडनी है, है ना, इस तरह से। तो ये एनाटमी यानी कि रचना शरीर में हो गया। अब अपन बात करते हैं अपान वायु की गति कैसी होती है, ऊर्ध्व होती है। तो ये ऊर्ध्व भी तो एक तरह की अध होती है ना, अपान वायु की अध होती है, लेकिन उदान वायु यानी ऊपर की ओर ऊर्ध्व होती है, सॉरी मैं गलत बोल गया, तो उदान वायु की ऊर्ध्व होती है ऊपर की ओर, तो ध्यान रखना ये अपन डायरेक्शन के अनुसार ही तो देख रहे हैं। फिर मैंने आपको बता रहा था ना, मैं रस शास्त्र वाली बात बता रहा था, तो रस शास्त्र वाले में भी यही है कॉन्सेप्ट कि रसशाला बनाई जाती है ना, रसशाला यानी कि जो फैक्ट्री बनाई जाती है रस औषधियों की, या कह सकते हैं अपने जितनी भी औषधियाँ बनती है उनकी, तो उनमें डायरेक्शन का बहुत बड़ा यूज है। जैसे पूर्व दिशा में रसलिंग की स्थापना कर दी, पश्चिम दिशा में शालन का कार्य, उत्तर दिशा में धातुकर्म, तो इस तरह आप सेकंड ईयर में अच्छी तरह पढ़ोगे, है ना। आपके लिए इतना, यदि आप पढ़ने की इच्छुक हो तो पढ़ लो, इसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एग्जाम ऑफ व्यू से कितना याद रखना वो मैं बताने की कोशिश करूंगा इस लेक्चर में, तो वही ध्यान रखना ताकि आपको ज़्यादा थोड़ी नहीं हो आपके याद रखने के लिए। फिर देखो आ, और भी अपन अपने हिसाब से भी यूज़ बना बना के लिख सकते हैं, क्योंकि अपन जानते हैं कि इसका यूज़ कैसे करना। जैसे व्याधि के भेद करते समय भी दिशाओं का आधार पर लिया जाता है, जैसे वाम दक्षिण, है ना, कौन से हाथ पे हो रहा था उस अनुसार व्याधि का नाम कर दिया अपन ने, ठीक है। जैसे हेमीप्लेजिया, हेमीप्लेजिया यानी आधी से आधी बॉडी में पैरालाइज हो गया तो उसको हेमीप्लेजिया बोलते हैं, ठीक है। हेमी मतलब कौन सा पार्ट, अब अपन कह रहे पाँव में हो रहा पैराप्लेजिया बोल दिया, तो पैराप्लेजिया उसके डायरेक्शन के अनुसार ही तो उसका नोमेनक्लेचर, इसीलिए व्याधि का जब नोमेनक्लेचर किया जाता है उसमें भी अपन डायरेक्शन यूज लेते हैं, ठीक है। और द्रव्य जो भी अपने को, जैसे भी आप डॉक्टर बनोगे उसके बाद औषधियों का संग्रहण करोगे तो औषधियों का संग्रहण किस दिशा में रहकर, किस दिशा में मुंह कर कर संग्रहण करना चाहिए, ये भी तो दिशा के अनुसार ही कर रहे हैं। किस दिशा में मुंह कर कर औषधियों को तोड़ना चाहिए, ये भी दिशा बताती है, इसलिए दिशा का आयुर्वेद में यूज आराम से लिख सकते हो जितना चाहे जितना।
ठीक है, फिर दिशाओं के आधार पर वायु के गुण भी बता रखे। आपको मैंने अष्टांग हृदय का एक चैप्टर पढ़ाया था, तो वहां पर मैंने बताया था कि देखो इस तरह से हवा आएगी तो आपको वो धारण नहीं करनी। जैसे मैं और पढ़ाऊं आपको, यदि और बताने की कोशिश करूं तो पूर्व दिशा की वायु क्या होती है, मधुर होती है, है ना, मधुर होती है, स्निग्ध होती है, लवण युक्त होती है। जबकि गुरु दाह उत्पन्न करने वाली होती है। दाह क्यों उत्पन्न करती है? क्योंकि सन भी तो उधर से ही उगता है और सूर्य जिधर से उगता है उधर तीक्ष्णता होगी और दाह उत्पन्न करेगी क्यों करेगी, इसलिए ध्यान रखना पूर्व दिशा की वायु होती है वो तीक्ष्ण और दाह उत्पन्न करने वाली होती है, ध्यान रखना ये चीज, ठीक है। तो ये चीज। फिर पश्चिम दिशा की वायु के बारे में बात करें, यानी उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम पश्चिम की बात करें तो ये तो जानते हो आप, वायु विशद रुक्ष होती है। क्यों? क्योंकि रेगिस्तान है वो इधर ही तो आ गए पश्चिम पश्चिम दिशा में, ठीक है, इसलिए रुक्ष वायु बहेगी उधर से, ध्यान रखना, है ना। और सद्य प्राणों को हरण करने वाली होती है, ये चीज ध्यान रख लेना। फिर यदि मैं और बात करूं कि और क्या अपने को पढ़ना चाहिए दिशा के बारे में, तो देखो आप सभी जानते हो दिशा के बारे में इतना ही है। और भी यदि आप पढ़ना चाहो तो इस बुक में बहुत सारा लिख रखा है, पढ़ सकते हो, टीचरों से पूछ सकते हो, लेकिन जितना अपने एग्जाम में आता है उतना तो यही मैटर था। तो इस तरह अपने क्या हो गए, दोनों कंप्लीट हो गए, एक तो ये दोनों दिशा और काल दोनों अपने आज के लेक्चर में कंप्लीट हो।